हेलो दोस्तों, again welcome to our channel Learning is Success. I hope guys all of you doing well. दोस्तों, जैसा कि लॉकडाउन चल रहा है, इस कोरोना वायरस की जो महामारी चल रही है पूरे वर्ल्ड में, तो इसमें सबसे बेटर जो तरीका है वो यही है कि जितना ज़्यादा आप घर पे रुकेंगे उतना ही आपका फ़ायदा है। और देखिए, सबसे बड़ी चीज़ जो है, हम अपने इंडिया की अगर बात करें तो हमारे यहाँ फोर जी इंटरनेट उपलब्ध है। और अगर हम कुछ सीखना चाहते हैं, सच में हम कुछ अगर सीखना सीखना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, तो देखिए हम घर बैठे अपने मोबाइल से ही इतना कुछ सीख सकते हैं, इतना कुछ आजकल हमारे मोबाइल पे है। और सबसे बड़ी चीज़ है, फ्री में हमारे यहाँ डाटा इतना ज़्यादा मिल रहा है। फ्री में तो खैर नहीं है, लेकिन इतना ज़्यादा मिल रहा है और फोर जी स्पीड मिलती है, तो हम बहुत कुछ सीख सकते हैं अगर हम चाहें तो। क्योंकि अगर हमारे अंदर इच्छा है किसी चीज़ को सीखने की, अगर हम सच में कुछ सीखना चाहते हैं, तो हम घर बैठे ही बहुत कुछ सीख सकते हैं अगर हम चाहें तो। तो <clears throat> तो सबसे अच्छा यही है कि हम हम घर पे ही सब कुछ सीखें और घर पे ही रहें और नया नया कुछ सीखते रहें। और हम जैसे लोग जो हैं वीडियो बना ही रहे हैं तो पढ़ते भी रहें, पढ़ते रहें, पढ़ाते रहें, सीखते रहें। और जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, आज का वीडियो जो है हमारा वो है types of Phagy. That means होता है eating and feed, feeding and eating. तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स को। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा अगर अच्छा लगे तो, एंड कमेंट भी करिएगा जो भी, अगर आपको जो भी प्रॉब्लम हो या जो भी मेरी कोई गलती हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि गलतियाँ हमसे भी हो सकती हैं, हम भी इंसान ही हैं। तो आइए टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट वर्ड है वो है कार्पोफैगस। कार्पोफैगस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन फ्रूट्स। जो फलों को खाते हैं उन्हें हम कार्पोफैगस कहते हैं। एंटेमोफेगस, एंटेमोफेगस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन इंसेक्ट। जो कीट मकोड़ों को खाते हैं उसे एंटेमोफेगस कहते हैं। हाइपरफैगिया दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन टू मच, यानी जो लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं उसे हाइपरफैगिया कहते हैं। एंड नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो है इक्थियोफेगस, दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन फिश। जो मछलियों को जो लोग खाते हैं, जो मछलियों को खाने वाले लोग हैं, उनको हम लोग इक्थियोफेगस कहते हैं। एंड नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो है मोनोफेगस, दैट मीन्स होता है feeding on only one food, feeding on only one food. ठीक है, नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है Feeding on only one type of food, ठीक है, Monophagous हो गया। नेक्रोफेगस, नेक्रोफेगस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन द डेड, यानी कि जो मृत चीज़ें होती हैं उनको जो खाने वाले लोग होते हैं उनको हम लोग कहते हैं नेक्रोफेगस। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो है <clears throat> ओफियोफेगस, दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन स्नैक्स, जो सांपों को खाते हैं उसे ओफियोफेगस फेगस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है पेडोफेगस, दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन चिल्ड्रेन, जो बच्चों को खाते हैं उसे पेडोफेगस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है <clears throat> पोफेगस, पोफेगस दैट मीन्स होता है feeding on grass or herbs, जो घास फूस होती है उसे जो खाने वाले होते हैं उसे पोफेगस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो है रिजोफेगस, रिजोफेगस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन रूट्स, जो जड़ों को खाने वाले जो जंतु होते हैं उनको हम लोग रिजोफेगस कहते हैं। एंड <clears throat> नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो है सैक्रो सार्कोफेगस, सार्कोफेगस दैट मीन्स होता है feeding on flesh. Next word जो हमारा है सार्कोफेगस हो गया feeding on flesh. Next word है टॉक्सीफेगस, दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन पॉइजन, जो जहर को खा लेते हैं, जिन्हों जिन्हें जहर खाना या पीना यानी कि खाना पीना जो भी पसंद है या खाते हैं तो उसे टॉक्सीफेगस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है जाइलोफेगस, जाइलोफेगस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन वुड, लकड़ी जो खाते हैं, लकड़ी खाने वाले जो जंतु जो होते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं जाइलोफेगस। और नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है जूफेगी, जूफेगी दैट मीन्स होता है feeding on animals, feeding on animals जो जंतु जानवरों को खाते हैं उसे हम लोग कहते हैं जूफेगी, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारा types of vorous, feeding and eating, इसका भी मतलब वही होता है फीडिंग एंड ईटिंग, और लेकिन इसमें लास्ट में वोरस है, उसमें फेगस था। देखिए जितने भी वर्ड्स मैंने आपको उस पिछले वीडियो में बताया था कि रूट वर्ड्स पे सारे बेस्ड हैं जो ये वर्ड्स हैं, तो इनमें फेगस, वोरस एंड मैनिया, फोबिया, ठीक है ना। तो ऐसे ये वाले जो वर्ड्स होते हैं हमारे, तो इनको जोड़ देने से जो देखो बहुत सारे वर्ड्स जो रूट वर्ड्स से बने होते हैं, इनमें सफिक्स एंड प्रीफिक्स जोड़ के बनाया जाता है, ठीक है ना। तो हमें रूट वर्ड्स आने चाहिए। और हाँ दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्या है word, apivorous. Apivorous that means होता है फीडिंग ऑन बीज, यानी मधुमक्खियों को जो खाते हैं उसे हम लोग एपीवोरस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए दोस्तों, आज थोड़ा सा मेरा गला ख़राब है, थोड़ा जुकाम है, तो उसकी वजह से आवाज़ अच्छी नहीं आ रही होगी, उसके लिए सॉरी, माफ़ी चाहता हूँ। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो है batrachivorous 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 that means होता है फीडिंग ऑन फ्रॉग जो मेढक को खाते हैं उसे हम लोग कहते हैं बैट्राचीवोरस। कार्निवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन फ्लेश जो मांस को खाते हैं उसे कार्निवोरस कहते हैं। और सेपिवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन अनियन जो प्याज को खाते हैं उसे सेपिवोरस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो है <clears throat> फ्रक्टिवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन फ्रूट जो फलों को खाते हैं उसे फ्रक्टिवोरस कहते हैं। और नेक्स्ट वर्ड फिर हमारा है <clears throat> फ्रगिवोरस फ्रगिवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन फ्रूट। देखिए सेम वर्ड हैं दोनों, feeding on fruit, feeding on fruit दोनों का, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है यहाँ पे उनके वर्ड्स में। एक पहला वाला हमारा जो ये वाला है इसमें लिखा है फ्रक्टिवोरस, नेक्स्ट वाला जो है उसमें लिखा है फ्रगिवोरस, ठीक है ना। तो दोनों का मीन्स वही होता है feeding on fruits. Next word जो हमारा है वो है Herbivorous दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन ग्रास और हर्ब्स। ये अभी पिछले आपने एक वर्ड देखा था उसमें फैगस वाले में, <clears throat> नेक्स्ट करके एक बार दोबारा से देख लीजिएगा। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है इंसेक्टिवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन इंसेक्ट, ये भी देखा था आपने। तो इस ये वीडियो जो है एक बार फिर से दो तीन बार देख लीजिएगा, आपको दोनों वर्ड्स पता चल जाएंगे, फेगस और वोरस के दोनों के। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है लिंग Lignivorous दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन वुड, यानी कि जो लकड़ियों को खाते हैं उसे Lignivorous कहते हैं। और नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है लिमीवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन मड, जो मट्टी को खाते हैं उसे हम लोग कहते हैं, जो मिट्टी होती है मिट्टी, मिट्टी को खाने जैसे केचुआ वगैरह हैं तो मिट्टी खाते हैं तो उसे हम, हम लोग उसे कहते हैं लिमीवोरस। वो कौन से जंतु हैं? लिमीवोरस जंतु हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है देखते हैं हम लोग क्या है, Omnivorous. Omnivorous दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन एनीथिंग, जैसे सब कुछ खाते हैं उसे हम लोग ओमनीवोरस कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड फिर हमारा है उसके बाद Ovivorous दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन एग्स, जो अंडे को खाते हैं वो Ovivorous होता है। पेनीवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन ब्रेड, जो ब्रेड खाते हैं उन्हें हम लोग पेनीवोरस कहते हैं। और नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है पाइटीवोरस, पाइटीवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन प्लांट्स, जो पौधों को खाते हैं उसे phytivorous, phyti sorry phyti phytivorous, phytivorous that means feeding on plants, जो कि प्लांट्स को यानी पौधों को खाते हैं उन्हें हम लोग फाइटीवोरस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है पिसीवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन फिश, मछलियों को खाने वाले होते हैं जो उनको हम लोग पिसीवोरस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा रेडिसीवोरस, रेडिसीवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन रूट्स, जो जड़ों को खाते हैं उन्हें रेडिसीवोरस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है रेनीवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन फ्रॉग, जो मेढक को खाते हैं उसे रेनीवोरस कहते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है सैंगीवोरस, सैंगीवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन ब्लड, जो ब्लड पीते हैं, ठीक है ना, उन्हें हम लोग कहते हैं सैंगीवोरस। सैंगीवोरस यानी कि जैसे वैम्पायर्स होते हैं वो ब्लड केवल पीते हैं, तो वैसे ही इन वैसे लोगों को हम लोग क्या कहते हैं, वैसे जीव जंतुओं को क्या कहते हैं, सैंगीवोरस कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो मान रहा है वेजिटिवोरस, वेजिटिवोरस दैट मीन्स होता है फीडिंग ऑन वेजिटेबल्स, जो वेजिटेबल्स को साग सब्जियों को खाते हैं उन्हें वेजिटिवोरस कहते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो यहीं पे फिनिश होता है। तो आई होप गाइज आप लोगों को ये वीडियो हमारा अच्छा लगा होगा। और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और कमेंट भी करिएगा। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye, take care.